हालो फ्रेंड्स मैं इक्ता आपका अपने चैनल पर स्वागत करती हूं आज मैं बीना जूसर के मिक्सी में 5 मिनट में मोसबी का जूस कैसे बनाए उसका तरीका बताऊंगे उससे पहले फ्रेंड्स अगर आप मेरी वीडियो को फॉर्स टाइम देख रहे तो लाइक शेयर सब जूसी वाला मौसमी जूस करके लाना है तो एकदम रस भरा हुआ तो सबसे पहले अब इधर देखिए हम इसको क्या करेंगे कि आप चाहें तो छिल भी सकते हैं मैं यहां पर चाकू की सायता से कट करूंगी तो देखिए मुसबी जो है बहुत ही फायदे मंद होता है और र तो यहां पर देखिए चाकू की सायता से हम इस तरह से छिल लेंगे बहुत ही आसानी से यह छिल जाता है तो यह देखिए इस तरह से हम सारे मौसमी को चाकू की सायता से ऐसे छिल लेंगे बहुत ही हेल्दी होता है हमारे पाचंतंत को सुधारता है और केलेस्ट्रॉल को कम करता है आँखों के लिए ये बहुत ही फायदेमंद है तो ये काफी हेल्दी होता है हमें इसके जूस को भी आपका पीने का तरीका होता है कि इसका जूस आप कब पीएं तो इस तरह से देखिए दूसरे वाले को भी हम ऐसे ये छिल लेंगे तो ये देखिए इस तरह से हम कर सकते हैं और ये सुगर लेवल को भी आपको कंट्रोल करता है तो लेकिन मैंने बताया था कि पीने का तरीका सुगा आप इसको खाली पेट पीजिए और ये देखिए इस तरह से सारे मुसब्वी को हमने इस तरह से छिल लिया है कई बीमारियों का एक उपाय है ये मुसब का जूस इसमें विटामिन सी भरपूर मातरा में होती है तो बस देखिए इस तरह से सारे मुसब्वी को मैंने छिल लिया है और अब ये जो सफिद वाला हिस्सा है आप सोचेंगे कैसे निकलेगा तो मैं बहुत ही ईजी तरीका आपको बताऊंगी कि कैसे निकलेगा तो यह उसके जो बीज होते हैं बीज में ही रहते हैं बहुत ही आसानी से यह बीज निकल जाते हैं तो देखिए इस तरह से सारे बीज को आपको ऐसे निकल लेना है तो यह देखिए इस तरह से जो भी आपको बीज दीख रहा हो बहुत ही आसानी से चाकु की साहता से यह निकल जा बहुत ही एजी तरीके से यह बेज निकल जाते हैं, और आपको क्या करना है, इसको आप टुकड़ों में ऐसे कट कर सकते हैं, तो यह देखिए, तो बहुत ही आसानी से वाइट वाला जो इससा है, यह निकल आपको बता रहे हुँ अब देखिए, यहाँ पर मैंने मिक्सर के जार ले लिया है और इसमें एक चमच मैने चीने डाल दिया है अगर आप हलका czas़ा मीटा पीना बच्छों के लिए बनाए है तो इसमें थोड़ा सा मैने चीनी डाल दिया है तो मैदो देखिए इसWWB हिस्से जो है बहुत ही इजी तरीके से निकल ना रहा हैं यह देखिए नै तो आपने आप यह वाइट वाला हिस्सा निकल आएगा इस तरह से आप हाथों से टुकडों टुकडों में कट कर लिए तो अब हम इसको मिक्सर के जार में डाल के इसको पीस लिए तो यहां पर देखिए आपको पानी सुरुवात में नहीं एड करना है तो पहले आप इसको एक बार ऐसे चला लीजिए तो देखिए एक मिनट के लिए मैंने ऐसे चला लिया है और अब हम देखिए इसमें पानी एड करेंगे तो पानी आपको बहुत नहीं एड करना है तो यह देखिए मैंने गलास लिया है इसमें आधा गलास से भी थोड़ा कम ही आपको पानी कर लिया है और अब हम फिर इसको चलाएंगे तो इसको पूरा दो मिनट तक हम अच्छे से चलाएंगे तो यहां पर देखिए मैंने इसको दो मिनट तक ऐसे चला लिया है देखिए यह मासमी का जूस एकदम डेडी हो चुका है और अब हम इसको चानेंगे तो यह चानने के ल बहुत ही गाड़ा ये आपको देख रहा होगा बहुत ही गाड़ा जूस बहुत पर्क तड़ी के से निकल गया है तो अब इसको हम चम्मच की साइथा से ऐसे दबा दबा के जूस को निकाल लेंगे बहुत ही एजी तरीका है आम भी चूरूर ट्राइ एगा बहुत ही घंदी तुरंत बना के पी लें और अगर आप चाहें तो इसमें भुना हुआ जीरा या काला नमक डाल सकते हैं तो देखिए टेस्टी हेल्दी मॉसमी का जूस मिक्सर की जार में पांच मिनट में एकदम रेडी हो चुका है आपको ये रेसिपी जरूर पसंद आई होगी अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा थैंक यू फ्रेंड